Hello दोस्तों, welcome to my YouTube channel play with stock market. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं डिफेंस सेक्टर के स्टॉक के बारे में। आज ज़बरदस्त तेज़ी देखने को मिला था डिफेंस सेक्टर के सभी स्टॉक में, और इसके पीछे क्या न्यूज़ है उसके बारे में हम जानने की कोशिश करेंगे। तो दोस्तों इस वीडियो में बने रहिए, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए और हमारी चैनल पर नए तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। और यहाँ पे आप देख सकते हैं L&T भी एक डिफेंस सेक्टर के स्टॉक में से एक है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं तकरीबन हमें साढ़े चार परसेंट से भी ज़्यादा का तेज़ी देखने को मिला था L&T में। और भी एक दूसरा स्टॉक मैं आपको बता दूं दोस्तों, भारत इलेक्ट्रॉनिक्स, ये भी एक डिफेंस स्टॉक है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं तकरीबन नौ परसेंट से भी ज़्यादा का हमें तेज़ी देखने को मिला था। तो इसके पीछे क्या न्यूज़ है उसके बारे में हम जानने की कोशिश करेंगे। तो दोस्तों वीडियो में बने रहिए और मैं आपको न्यूज़ के ऊपर लेके जाता हूँ। बेंस ऑफ तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं defence stock rally up to 11 percent as governments ban imports of 101 defence items. तो गवर्नमेंट्स ने 101 ऐसी डिफेंस आइटम्स है जिसको बैन कर दिया है और अब गवर्नमेंट्स बाहर से वो सभी इक्विपमेंट्स वो बाहर से नहीं मंगवाएंगे, अब इंडिया में ही इसका प्रोडक्शंस होगा दोस्तों। और जिसके चलते मैं आज काफ़ी तेज़ी देखने को मिला है L&T में और भारत इलेक्ट्रॉनिक्स में, और काफ़ी सारे ऐसे डिफेंस सेक्टर के स्टॉक है, कंपनियां हैं जिसमें आज हमें तेज़ी देखने को मिला था। हम थोड़ा और नीचे आते हैं और देख लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं this decision will offer a great opportunity to the Indian defence industries to manufacture items on the negative list by using its own design and developments uh, capability or adopting the technologies uh, designed and developed by the defense R&D organization to meet the requirements or the armed force, uh, tweet by Defense Minister Rajnath Singh. तो, तो दोस्तों जैसा आपने देखा कि ये गवर्नमेंट का जो पूरा फोकस है वो अब स्वदेशी के ऊपर है, यानी मेक इन इंडिया के ऊपर फोकस कर रही है गवर्नमेंट। और ये जो 101 आइटम्स है जो डिफेंस इक्विपमेंट है अब वो इंडिया में ही बनाया जाएगा। और जो डिफेंस इंडस्ट्रीज़ है उसके ऊपर फोकस कर रहे हैं गवर्नमेंट्स, डिफेंस सेक्टर के ऊपर फोकस है कि अब स्वदेशी अपनाया जाए। और इसका जो पूरा डिज़ाइन एंड डेवलपमेंट होगा वो defence research and DRDO organisation developments develop करेंगे और डिज़ाइंस करेंगे। और इसका जो पूरा कामकाज मिलेगा वो इंडियन डिफेंस इंडस्ट्रीज़ को मिलेगा। उसमें L&T है, भारत इलेक्ट्रॉनिक्स है और काफ़ी सारी ऐसी कंपनियां हैं डिफेंस सेक्टर की जिसको ये सब का फ़ायदा होने वाला है और जिसके चलते आज हमें काफ़ी तेज़ी भी देखने को मिला था। तो अब दोस्तों हम L&T के आज के कारोबार की डिटेल देख लेते हैं। और परसेंटेज देख लेते हैं कि क्या डिलीवरी परसेंटेज देखने को मिल सकता है। और L&T आने वाले दिनों में ज़बरदस्त तेज़ी देखने को मिल सकता है हमें। हो सके दोस्तों तो आप थोड़ा-थोड़ा करके उसमें इन्वेस्ट कीजिए और आपके पोर्टफोलियो में L&T को भी शामिल कीजिए दोस्तों। आने वाले दिनों में अच्छा खासा तेज़ी देखने को मिल सकता है और अच्छा रिटर्न आपको दे सकता है L&T, तो इस बात पे भी ध्यान दीजिए दोस्तों। तब दोस्तों हम जाते हैं सीधा एनएसई की वेबसाइट के ऊपर और देख लेते हैं कि किस तरह का कारोबार का डिटेल आज देखने को मिलता है और क्या डिलीवरेबल परसेंटेज हमें देखने को मिलता है। तो दोस्तों हम यहाँ एनएसई की वेबसाइट के ऊपर आए हैं और यहाँ पे अगर कारोबार के डिटेल्स की बात करें तो आप देख सकते हैं तकरीबन पाँच परसेंट के आसपास का तेज़ी देखने को मिला था। प्रीवियस क्लोजिंग हुआ था नौ सौ पंद्रह रुपये पे, आज ओपन हुआ था नौ सौ पच्चीस रुपये पे, दस रुपये दस रुपये का गैप अप ओपनिंग हुआ था दोस्तों आज। और हाई बनाया नौ सौ सत्तर रुपये का, लो बनाया था नौ सौ पच्चीस रुपये का। और जो हमें डिलीवरेबल परसेंटेज देखने को मिल रहा है बाबूजी, ज़बरदस्त डिलीवरी उठाई जा रही है। यहाँ तकरीबन पैंतीस परसेंट के आसपास की हमें डिलीवरी देखने को मिल रही है और ज़बरदस्त डिलीवरी उठाई जा रही है लार्ज एंड टर्बो में, यानी L&T में। अब दोस्तों हम चार्ट के ऊपर जाते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि कौन से लेवल पे हमें रेजिस्टेंस सपोर्ट देखने को मिलता है और कौन से लेवल पे हम फ्रेश बाइंग कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो में बने रहे। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे L&T का चार्ट ओपन किया हुआ है और ये चार्ट मैंने वन डे के टाइम फ्रेम पे ओपन किया हुआ है और यहाँ पे मैंने रेजिस्टेंस एंड सपोर्ट ड्रॉ करके रखा है, जिसके माध्यम से हम जानने की कोशिश करेंगे कि कल के दिन और आने वाले दिनों में कौन से लेवल पे हमें रेजिस्टेंस लेता हुआ L&T देखने को मिल सकता है और जो सपोर्ट देखने को मिलता है वो सपोर्ट आप देख सकते हैं नौ सौ रुपये पे हमें स्ट्रॉन्ग सपोर्ट देखने को मिल रहा है। लेकिन अभी जो हमें फ़िलहाल रेजिस्टेंस देखने को मिल रहा है वो आज के दिन जो रेजिस्टेंस फेस किया था वो नौ सौ साठ रुपये पे एक रेजिस्टेंस हमें देखने को मिल रहा है। अगर इस रेजिस्टेंस को ब्रेक करता है और ऊपर के लेवल पे क्लोजिंग देता है नौ सौ साठ के ऊपर, तो काफ़ी हाई चांस है कि नौ सौ नब्बे के रेजिस्टेंस को ट्रैक कर सकता है, यानी टच कर सकता है और इस रेजिस्टेंस को ब्रेक करता है तो फिर एक अच्छा खासा अपसाइड मोमेंटम दिखा सकता है। अभी फ्रेश बाइंग करने के लिए बहुत ही बढ़िया मौका है और L&T बहुत ही बढ़िया स्टॉक है। और आप देख सकते हैं काफ़ी टाइम से यहाँ पे कंसोलिडेट हो रहा था, इस लेवल से नीचे नहीं जा रहा था। नौ सौ का ज़बरदस्त सपोर्ट है यहाँ पे, इसी लेवल से आज आप देख सकते हैं ज़बरदस्त हमें तेज़ी देखने को मिल गया आज के दिन और आने वाले दिनों में एक अच्छा खासा रिटर्न दे सकता है दोस्तों। अभी आप फ्रेश बाइंग कर सकते हो और आने वाले दिनों में आप अच्छा खासा यहाँ से एक मोमेंटम हमें देखने को मिल सकता है और अच्छा खासा प्रॉफिट आप निकाल सकते हो L&T में। लॉन्ग टर्म के लिए बहुत ही बढ़िया स्टॉक है, तो इस स्टॉक को आप अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर सकते हो। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए और हमारी चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। लिंक अगर दोस्तों आप ज़ीरोधा में अपना अकाउंट ओपन करवाना चाहते हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप अपना ज़ीरोधा में अकाउंट ओपन कर सकते हो। तो दोस्तों thank you again for watching this video.